नमस्कार दोस्तों, जय भोलेनाथ। दोस्तों, हर रोज राशिफल रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल Trending Rashifal को जरूर सब्सक्राइब करके बाजू वाले घंटे बटन को जरूर दबाएं ताकि राशिफल रिलेटेड वीडियोस आपको हर रोज मिलती रहे। दोस्तों, आज के समय बहुत से लोग ऐसे हैं जो अपने भाग्य के ऊपर भरोसा करते हैं, परंतु व्यक्ति का भाग्य भी ग्रहों की चाल के अनुसार बदलता रहता है। जी हाँ दोस्तों, ज्योतिष के जानकारों का ऐसा कहना है कि लगातार होने वाले ग्रहों में परिवर्तन की वजह से व्यक्ति का भाग्य भी समय के अनुसार बदलता रहता है। कभी व्यक्ति को किस्मत का साथ मिलता है तो कभी व्यक्ति का भाग्य कमजोर हो जाता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको सिर्फ फायदेमंद बातें और ध्यान में रखने वाली बातें बताने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, 5 जनवरी से लेकर 11 जनवरी तक कुंभ राशि वाले लोग राजाओं की तरह जिंदगी जीने वाले हैं और इनकी फायदेमंद बातें और ध्यान में रखने वाली बातें किस तरह से रहेगी ये दिन के हिसाब से हम आपको बताने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं 5 जनवरी के बारे में। अगर हम 5 जनवरी की फायदेमंद बातों के बारे में बात करें तो स्वयं को स्वयं को ऐसी नई चीज़ों के साथ प्रयोग करते हुए पाएंगे जो न केवल आपके लिए फायदेमंद है बल्कि आपको अंदरूनी खुशियां और ताकत भी प्रदान करती हैं। आपको नए रास्ते और मौके मिलेंगे। आप बेहद उत्साहित रहेंगे। नए विचार आपके दिमाग में हैं और आप अपने सपने को पूरा करने के लिए एक साहसिक यात्रा कर सकते हैं। इस समय आपके भाई और दोस्त आपको पहले से ज़्यादा पसंद और प्यार करेंगे। आप जो भी कार्य करते हैं उसमें भगवान की कृपा का अनुभव करें। तो दोस्तों, अब बात करते हैं 5 जनवरी के दिन ध्यान में रखने वाली बातें किस तरह से रहने वाली हैं। याद रखें, आपको ही अपने कार्यों के परिणामों को सहन करना होगा, इसलिए जिम्मेदारी और बुद्धिमानी से कार्य करें। अपने रास्ते में आने वाले हर परिवर्तन को स्वीकार करें, कुछ अलग करें, लेकिन अपनी सीमा से अधिक कोई भी काम करने से बचें। आपका कार्य से संबंधित जीवन आपके लिए निजी लक्ष्यों को लेकर मांगों से भरा और विरोधी हो सकता है, या ऐसे भी हो सकता है कि आप उन लोगों की सेवा करने के समर्थ न हो जो आपके ऊपर निर्भर है, इसलिए दिमागी तनाव की संभावना है। तो दोस्तों, आप बात करते हैं 6 जनवरी के बारे में। 6 जनवरी की फायदेमंद बातों के बारे में बात करें तो शिक्षा संबंधी यात्रा और संचार के मौकों के साथ प्रस्तुत किया जाएगा और आप इन मौकों का अधिकतर उपयोग कर पाएंगे। छोटी यात्रा, संदेश और परिचितों और सामाजिक सर्किल में लोगों के साथ बातचीत के माध्यम से आपको फायदा होगा।
करियर और संपत्ति में विस्तार होगा। आप अपना निजी जीवन सुखद व्यतीत करेंगे। आप अपनी आमदनी और खर्चों का संतुलन बनाकर चलेंगे। वाहन सुख की प्राप्ति हो सकती है। आपका स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। दूरसंचार माध्यम से शुभ समाचार मिल सकता है। प्रेम संबंध में सफलता प्राप्त होगी। इस राशि वाले लोगों का प्रेम विवाह होने का योग बन रहा है। तो दोस्तों, आप बात करते हैं 6 जनवरी के ध्यान में रखने वाली बातों के बारे में। आपको इस बात का निर्णय लेने की आवश्यकता है कि क्या अधिक और किस सीमा तक महत्वपूर्ण है। अपने आप को शांत रखें और आप वो सब पाएंगे जिसके आप लायक है। फालतू की जल्दबाजी और कड़ी मेहनत के कारण आपको परेशानी होगी। तो दोस्तों, अब बात करते हैं 7 जनवरी की फायदेमंद बातें किस तरह से रहेगी। आप वास्तविक सुखों की सराहना करेंगे। आपका सामाजिक सर्कल का बहुत तेजी से बढ़ेगा और आपको असामान्य और असाधारण लोगों से मिलने का मौका मिलेगा। आपको ईश्वर और आध्यात्मिकता के ज़्यादा करीब ले जाएगा। परेशानियां उत्पन्न होने के बावजूद भी आपकी आर्थिक स्थिति ठीक रहेगी, परंतु आपको अपनी फिजूल खर्ची पर लगाम रखने की ज़रूरत है। घर परिवार का वातावरण सुखद रहेगा। घर परिवार के लोगों के साथ आप किसी शुभ कार्य में भाग ले सकते हैं। आपके मन में किसी नए कार्य की योजना आ सकती है। मित्रों का पूरा सहयोग मिलेगा। तो दोस्तों, आप बात करते हैं 7 जनवरी की ध्यान में रखने वाली बातों के बारे में। जिन चीज़ों को आप पहले अनदेखा कर रहे थे उनका अभी निरीक्षण कर सकते हैं। आप खुद को कुछ सवालों के उत्तर देने में व्यस्त पाएंगे, जैसे एक संतुलित जीवन शैली को कैसे जी रहा हूँ और समय का कैसे अच्छे से प्रयोग करूँ, इन बातों को। तो दोस्तों, अब बात करते हैं 8 जनवरी की फायदेमंद बातें किस तरह से रहेगी। स्थिरता, निजी सुख और संतुलन का अनुभव होने के कारण आप संतुष्ट रहेंगे। जो लोग औपचारिक पढ़ाई कर रहे हैं, इस क्षेत्र से जुड़े हुए हैं और अभी एक नई पहचान प्राप्त कर सकते हैं। इस समय आप पहले से अधिक आसानी और आराम से चीज़ों को प्राप्त कर लेंगे। तो दोस्तों, अब बात करते हैं 8 जनवरी के दिन की ध्यान में रखने वाली बातों के बारे में। अधिक खर्चीला बनने से बचें, क्योंकि इस समय आपके खर्चों की आपकी आय से अधिक होने की संभावना है।
मनचाहे परिणामों तक पहुंचने के लिए इस समय उतने लोगों, ज़्यादा लोगों से संपर्क स्थापित करें जितने अधिक आप कर सकते हैं। किसी भी लंबी दूरी की यात्रा पर जाने से बचना होगा, अन्यथा दुर्घटना होने की संभावना बन रही है। आप अपने खान-पान पर नियंत्रण रखें, अन्यथा आपकी तबीयत खराब हो सकती है। आपकी कोई कोई चीज़ गुम होने की संभावना बन रही है। आप अपने कामकाज में सावधानी बरतें, अन्यथा आपका कोई ज़रूरी कार्य बिगड़ सकता है। तो दोस्तों, यह थी 8 जनवरी के बारे में। अब बात करते हैं 9 जनवरी की फायदेमंद बातों के बारे में। आप अपनी गंभीरता और बनाए गए सुरक्षित घेरे से बाहर निकलना सीखेंगे। परिवार और फाइनेंस आपके लिए महत्वपूर्ण क्षेत्र रहेंगे। आपके आस पड़ोस में बदलाव की संभावना है, जैसे शायद स्थान में परिवर्तन या नौकरी में स्थानांतर या केवल घरेलू मरम्मत और नवीनीकरण हो सकती है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं 9 जनवरी के दिन ध्यान में रखने वाली बातों के बारे में। आपके आसपास के माहौल में अकेलापन और दुख व्याप्त हो सकता है और आप बुरी तरह से अपनी परिजनों को याद कर सकते हैं। अतीत की चीज़ें आपको परेशान कर सकती हैं और आपके जीवन में आलसीपन को बढ़ा सकती हैं। आपको जमकर मेहनत करनी होगी। अतिरिक्त कार्यभार मिलने की वजह से आप काफ़ी व्यस्त रहेंगे। जीवन साथी से आपको सुख की प्राप्ति होगी। इस राशि वाले लोगों को अपनी गलतियों से कुछ नया सीखने की आवश्यकता है। मित्रों के साथ घूमने फिरने की योजना बन सकती है। भाई बहनों के साथ मतभेद हो सकता है। आपको अपने गुस्से पर काबू रखना होगा। तो दोस्तों, अब बात करते हैं 10 जनवरी की फायदेमंद बातों के बारे में। आपका परिवार आपकी बुनियाद और आपका घर जिसे आपने खुद के लिए बनाया है, यह सब इस समय आपके लिए खुशी के स्रोत रहेंगे। संपत्ति खरीदने या बेचने या उससे नवीनीकरण के लिए आपको बेहतरीन अवसर अवसर मिलेंगे। इस राशि वाले लोगों को प्रेम संबंधों में निराशा लगने के आसार दिखा रहे हैं। आप अपने भविष्य की योजनाओं को लेकर काफी चिंतित रहेंगे। पूजा पाठ में आपका अधिक मन लगेगा। कार्यक्षेत्र में साथ काम करने वाले लोग और वरिष्ठ अधिकारी आपकी सहायता कर सकते हैं। व्यर्थ की भागदौड़ बनी रहेगी। तो दोस्तों, अब बात करते हैं ध्यान में रखने वाली बातों के बारे में। चीज़ों को अपनी दिशा में मोड़ने के लिए कठोरता की जगह कुशलता और प्रभावी दृष्टिकोण का प्रयास करें।
व्यापार कुशलता बिना किसी आपत्ति के लोगों को विश्वास दिलाने का एक कला है। नए सौदों और निवेश से बचें, क्योंकि वे आपके धन के नुकसान के लिए सिर्फ एक जाल है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं 11 जनवरी के बारे में। 11 जनवरी की फायदेमंद बातों की बात करें तो अपने माता-पिता और बाकी घर वालों के साथ आपके रिश्ते अच्छे रहेंगे और इसके फलस्वरूप आपको आर्थिक लाभ और वित्तीय फायदा हो सकता है। अपने घर की तरफ से आप सुरक्षित और तंदुरुस्त अनुभव करेंगे। आप में से कुछ लोग लंबी समय से चल रही पारिवारिक परेशानियों से भी छुटकारा पा सकते हैं। आपको कोई शुभ समाचार मिल सकता है जिससे आपका मन प्रसन्न होगा। सामाजिक क्षेत्र में मान सम्मान में बढ़ोतरी होगी। आपको सफलता के कुछ नए अवसर भी मिल सकते हैं। तो दोस्तों, अब बात करते हैं 11 जनवरी की ध्यान में रखने वाली बातों के बारे में। बच्चों से संबंधित मुद्दे भी सामने आ सकते हैं, जिनमें आपको अतिरिक्त ध्यान देने की आवश्यकता होगी। यह समय आप नकद प्रवाह से संबंधित समस्याओं और संयुक्त धन से जुड़ी अन्य चुनौतियों का अनुभव कर सकते हैं। तो दोस्तों, यह यह थी 5 जनवरी से 11 जनवरी तक की कुंभ राशि की भविष्यवाणी। इन दिनों में कुंभ राशि वाले लोग राजाओं की तरह जिंदगी जिएंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल Trending Rashifal को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।